Hello दोस्तों, मैं बचपन से एक चीज़ सोचता था कि अगर मैं art कर सकता हूँ तो मेरे दोस्त क्यों नहीं। तो इसका रीज़न ये पता चला कि सोचने का नज़रिया, एक artist का सोचने का नज़रिया और एक नॉर्मल पर्सन का सोचने का नज़रिया अलग होता है। जो artist होता है वो चीज़ों में फाइन डिटेल्स ढूंढता है जिससे वो बेहतर art बना सके। एक नॉर्मल पर्सन भी कर सकता है, जब वो प्रैक्टिस कर लेगा तो चीज़ों को जान पाएगा, धीरे धीरे वो भी कर पाएगा। और एक चीज़ होता है, पैशनेट होना चाहिए किसी चीज़ के लिए। अगर आप कोई चीज़ करना चाहते हो, वो चीज़ के लिए जब आप पैशनेट नहीं होगे तो आप शायद ही उसमें अपना 100% दे पाओगे। तो जब आप चीज़ों को लेके पैशनेट होंगे उसमें बेहतर आप कर पाएंगे। तो कोशिश करूँगा जो भी art को लेके इंटरेस्टेड है उनके लिए मैं आने वाले वक्त में अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊंगा। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कैसे बनाया जाता है, tutorials, बेसिक्स, प्रैक्टिसेस सारे चीज़ दूंगा, जिससे मेरे दोस्त, काफ़ी दोस्त जान पाएंगे, मेरे जो भी कलीग्स है, मेरे दोस्त है, सब जान पाएंगे। तो कोशिश करूंगा आने वाले वीडियोस में अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊं। जो मेरे पुराने वीडियोस है वो ज़्यादातर मेरे एंटरटेनिंग वाले होते थे, उसमें टाइम लैप्स के वजह से जो स्पीड हो जाता था उसके वजह से वीडियोस पे सीखना उतना पॉसिबल नहीं था। क्यों बोलने से वो इतना स्पीड स्पीड होता था कि क्या यूज़ किया, कैसे यूज़ किया, कैसे blend हुआ, कुछ पता नहीं होता था। मेरे काफ़ी दोस्त मेरे पोर्ट्रेट्स को लेके बहुत ही फैसिनेट हुआ करते थे कि ये कैसा हुआ, इसे कैसे बनाया है। तो उन लोगों के लिए भी अगर किसी में इंटरेस्ट है तो उन लोगों के लिए भी मैं सोच रहा हूँ कुछ अच्छे वीडियोस बनाऊँ। हाँ, यूट्यूब में काफ़ी वीडियोस है जिससे मैं भी सीखा करता हूँ, तो आप भी सीखिए, बेहतर बनिए। ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बेहतरीन artist हूँ, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि एक अच्छा artist बन जाऊँ आने वाले टाइम पे। तो मेरे काफ़ी पोर्ट्रेट्स, स्केचेस, painting मेरे दोस्त लोगों को काफ़ी पसंद आते थे। ऐसा नहीं, मुझे बहुत ही अप्रिशिएशन मिला है लोगों से। मैं लोगों के लिए पोर्ट्रेट्स बनाया हूँ, ऑर्डर्स आते थे, उनके लिए ऑर्डर्स मैं बनाया के देता था, वो बहुत खुश होते थे। हाँ, लोगों को खुश देख के अलग ही खुशी मिलती है। तो कोशिश करूँगा आने वाली वीडियोस में बहुत ही अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप मैं हर चीज़ बताऊँ जो लोग सीख सके। और मेरे काफ़ी दोस्त पूछते हैं कि ये कैसा ब्रश है रे, ये कैसा पेंसिल है, इतना पेंसिल शार्प क्यों है, ये कौन सा इरेजर है, ये कौन सा स्प्रे है। एक दोस्त तो ऐसा भी पूछ दिया कि तू स्केचेस के बाद डीओ क्यों मारता है। मैं उसको बताना चाहता हूँ वो डीओ नहीं है। आने वाली वीडियोस में मैं सारी चीज़ बताऊंगा कि वो डीओ नहीं होता है, वो एक फिक्स स्प्रे होता है। तो वो सारी चीज़ डिटेल में बताऊँ वो क्यों होता है, किस लिए होता है। आने वाले वीडियोस लोग मैं सारी चीज़ डिटेल्स बताऊँगा। पेंसिल, इरेजर, शार्पनर कौन कौन सी यूज़ करता हूँ, वो artist लोग कौन कौन सी यूज़ करते हैं, कितने प्राइजेस होते हैं। आने वाले कोशिश करूँगा कि सारे चीज़ कवर कर सकूँ। और मैं वैसे तो मैं कुछ यूट्यूबर्स को फॉलो करता हूँ जिससे मैं भी सीखा करता हूँ। और एक artist जो होता है ना, बोलते हैं ना, मैं जैसे बोला कि सोचने का नज़रिया, जी हाँ, सोचने का नज़रिया। मान लो ये पीछे पेड़ है, कोई बोलेगा ग्रीन है, कोई डार्क ग्रीन, हाँ ये नॉर्मल है। लेकिन एक मान लो एक नॉर्मल पर्सन अगर इसको draw करने बोलेंगे वो ग्रीन एक लेगा, ग्रीन से draw कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। देखिए वहाँ ब्लैक भी है, लेकिन मैं ब्लैक यूज़ नहीं करूँगा। एक होता है डार्क ग्रीन से मैं शुरू करूँगा, फिर ग्रीन, फिर हाईलाइट्स, कोशिश कर करके उसको बेहतर डिटेल्स में लेके जाऊँगा। तो ये होता है उसको परफेक्ट बनाने का। तो ऐसा होता है एक फाइन detailing के साथ art. तो कोशिश करूँगा ये सारी चीज़ कवर कर सकूँ मैं आने वाली वीडियोस लोग में। सारी चीज़, पोर्ट्रेट कैसा बना जाता है, सारे शेप्स लोग कैसे बनाया जाता है, लाइक grid मेथड में, फ्री हैंड में, और बहुत सारे टेक्निक्स हैं जो मैं आपको बताऊँगा। तो कोशिश करूँगा आपसे हर नॉलेज शेयर कर सकूँ और जो सीखने का मन है वो सीख सके। चैनल को subscribe करना, share करना, क्योंकि अगर आप ये सब करोगे तो मुझे भी हौसला मिलेगा आगे सब चीज़ शेयर करने का। और ये वीडियो ख़त्म नहीं हुई, इसमें भी आपको कुछ ना कुछ सीखने का ज़रूर मिलेगा। आगे वीडियो में है तो यहाँ ख़त्म नहीं होती ये वीडियो, आगे वीडियो है। कोशिश करूँगा कुछ बता के जा। तो वीडियो ख़त्म होने के बाद लाइक, शेयर और subscribe करना नहीं भूलना। तो यहाँ पे मुझे इजाज़त दीजिए।
इस वीडियो में हम सीखेंगे blending के बारे में। blending, अब लोग ज़्यादातर पूरा स्क्रिबल कर देते, इतना डार्क कर देते, अगर हम इसे इरेज भी करेंगे तो इसके निशान रह जाते हैं। तो आप ट्राई करना कि जब भी आप blending का शुरुआत करें तो जो भी आप शेड करें उसे डार्क से लाइट की तरफ शेड करें। इससे क्या होगा, आपको एक स्मूथनेस मिलेगा। इसे डार्क से लाइट की तरफ रहेंगे, देखने में भी अच्छा लगेगा। और ऐसे हम blending के लिए बहुत सारे टूल यूज़ करते हैं, लाइक हम स्टम्प्स यूज़ करते हैं, ब्रशेस यूज़ करते हैं, कॉटन्स यूज़ करते हैं, टिश्यू पेपर यूज़ करते हैं। ये सारे blending के टूल्स हैं। तो कोशिश करते, एक एग्जांपल लेते हैं हम blending के लिए। मान लीजिए एक यहाँ पे इस चीज़ को हम blend करते हैं पेपर स्टम्प से, देखते हैं कैसे blend होता है। ये है पेपर स्टम्प, जिसे हम इसे blending टूल बोला जाता है। देखिए ये ऐसा, इसे blending टूल कहा जाता है, जो इस तरह से दिखता है इसे blend करने के बाद। अब देखते हैं दूसरा हम लेते हैं।
अब इसमें हम यूज़ करेंगे ब्रश का। इस ब्रश में देखते हैं ब्रश से आपको कैसे स्मूथनेस मिलता है या नहीं मिलता। आप देख सकते हैं इसका इस तरीके से दिखेगा। अब तीसरा वाला भी देख लेते हैं हम। तीसरा वाला में हम यूज़ करेंगे cotton bud. Cotton bud normally use करते हैं जब आप नॉर्मली जो फाइन फाइन डिटेल्स होते हैं वहाँ जहाँ ब्रश के जो वायर्स होते हैं वो कहीं बाहर की तरफ ना जाए बोल के स्मूथली इसको एक एज से दूसरे एज तक लेके जाने के लिए देख सकते हैं आप। अब चौथा वाला भी ट्राई कर सकते हैं। नॉर्मली चौथा वाला कुछ लोग कपड़ों से भी ट्राई करते हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें से हम blend कर सकते हैं, टिश्यू पेपर, कॉटन कपड़ा। तो यहाँ पे हम देखते हैं पेपर से कैसे blend होता है। आप देख सकते हैं, चारों के रिजल्ट देख सकते हैं। एक है ये पेपर स्टम्प, ये है ब्रश, ये है कॉटन बड्स, ये है पेपर्स। आप देख सकते हैं इनमें से कौन सा बेहतर blend होता है। मैं ज़्यादातर ब्रश और blending टूल का ही इस्तेमाल करता हूँ, पेपर स्टम्प का, जिससे मुझे अच्छा स्मूथ फिनिश होता है। आप भी कोशिश करना, हमेशा कोशिश करना कि आप लाइक डार्क से लाइट की तरफ जाए, और कोशिश करना कभी भी पेंसिल को स्ट्रेट ना पकड़े, लाइक इस तरह से कभी ना पकड़े, इस तरह से लाइंस होते हैं तो हमेशा पेंसिल को इस तरीके से पकड़े, शार्प पेंसिल हमेशा शार्प करें, और एक लाइक 30 to 45 degree के एंगल में अगर आप पकड़ोगे तो हमेशा एक स्मूथ फिनिश आएगा। ऐसे धीरे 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 जब आप करोगे तो एक अच्छा सा स्मूथ फिनिश आएगा, जिससे आप लाइक हमेशा एक अच्छा वाला blending आप दे पाएंगे। तो कोशिश करना कि हमेशा आप अच्छे से blend कर सके। और एक एग्जांपल लेते हैं, एक हम लेते हैं यहाँ पे सर्कल या आप बोलो स्फीयर, जो भी एक स्फीयर एग्जांपल, ये रहा आपका स्फीयर। अब इसको हम blend करेंगे। नॉर्मली लाइट यहाँ से गिरता है, लाइक ले लीजिए, नॉर्मली लाइट यहाँ से गिरता है। अब ये blending यहाँ से आप ऐड करेंगे, या फिर ले लीजिए मैंने जैसे बोला डार्क से आप लाइट की तरफ शेड करेंगे।
समझ में आया? डार्क से लाइट की तरफ आप शेड करेंगे तो आपको, मैं यहाँ यूज़ करूँगा पेपर स्टम्प का, जो मुझे थोड़ा सा blend देता है। देख पा रहे हैं आप, लाइट यहाँ से गिर रहा है तो नॉर्मली डार्कर साइड इस तरफ होगा, तो जब लाइट गिर रहा है तो उसके शेडोज भी होंगे, आप जान सकते हैं शेडो भी गिरेगा, जो आपको थोड़ा रियल लगने में हेल्प करेगा। तो कोशिश करना कभी भी लाइट जिस तरफ गिर रहा है उसके ऑपोजिट में डार्कर एरिया करना है, ताकि वो थोड़ा रियल लग सके। ऐसे ही आप काफ़ी स्क्वायर भी यूज़ कर सकते हैं, ट्रायंगल यूज़ करके आप ऐसे ही आप शेडिंग में भी बेहतर हो जाएंगे और blending में भी समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे blending के कुछ टाइप्स है, हम जानते हैं वो टाइप्स कौन कौन से हैं, तो देखते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ blending के टाइप्स बना के रखे हैं। तो देखिए ये 5 टाइप के blending के टाइप्स है, like hatching, scrumbling, chipping, cross hatching और स्मजिंग। अब हैचिंग में कैसा होता है मैं आपको बताता हूँ। नॉर्मली हैचिंग सब के साथ वो मैच होता नहीं है। हैचिंग यहाँ पे क्या होता है, सिंपल एक लंबा लाइंस लोग ऐसे इस तरह से, जब आप ये सारे सारे स्पेयर्स में लाइट इस तरफ से गिर रहा है, सोच लीजिए सारे स्पेयर्स में। अब सबका मैं बताता हूँ, इस एंगल में लाइट गिर रहा है तो यहाँ पे हैचिंग का जो है वो इस तरह का blending को हैचिंग बोलते हैं, जो लाइन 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 करके यहाँ पे लाइन डार्क से लाइट हुआ। देखिए आप समझ सकते हैं ये डार्कर एरिया यहाँ पे लाइट गिर रहा है। अब स्क्रम्बलिंग में क्या होता है, यहाँ पे आप स्क्रम्बलिंग बोल समझ सकते हैं, स्क्रम्बल कर देना, लाइक मैश, ये इस तरह से लाइक देख सकते हैं आप, लाइक वो जाला, पूरा जाला वाला, लाइक पूरा जाला ऐसे भरा हुआ जाला की तरह, एक जहाँ पे उसके डार्कर साइड है वहाँ पे पूरा घोंसले की तरह भरा हुआ होगा और जो लाइट साइड है वहाँ पे कम होगा। आप देख सकते हैं इसका ये रिजल्ट कुछ इस तरह से क्रम्बलिंग का blending होता है। और स्टिपलिंग में क्या होता है, यहाँ पे मैक्सिमम या स्टिपलिंग आप कह सकते हैं या डॉट blending, यहाँ पे जो डार्क एरिया होगा वहाँ पे मैक्सिमम डॉट्स होंगे। इस तरह से यहाँ पे इस तरफ डार्कर एरिया में डॉट्स ज़्यादा होंगे और यहाँ पे कम डॉट्स होंगे। अब देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से हम डॉट्स इस्तेमाल करके स्ट्रिपलिंग जान के डार्कर से ऐसे ही डॉट्स यूज़ करके स्ट्रिपलिंग डार्क से लाइट होगा। अब क्रॉस हैचिंग में जैसे आप देख रहे हैं हैचिंग सेम हैचिंग के तरह यहाँ पे हैच होगा, लाइक इस तरह का ऐसा लाइन होगा। और सिंपल क्रॉस का मतलब इस तरह का cross cross criss cross criss cross criss cross criss cross, इस तरीके से वो पूरा जाला एक बन जाएगा। और यहाँ पे सिंपल सा इस तरीके से क्रॉस हैचिंग होगा। और स्मजिंग में आप जान सकते हैं सेम जो मैंने बताया था, blending डार्कर से लाइटर एरिया की तरफ आप बिल्कुल blend करते हुए जाएंगे। सेम आप इस टर्म का इस्तेमाल करके उसे अच्छे से blend करके उसे अच्छा से शेड दे सकते हैं। देख सकते हैं आप।
ये है blending techniques 5, hatching, crumbling, stippling, cross hatching और स्मजिंग। ये 5 तरीके इस्तेमाल करके एक आप अच्छा कोई भी पोर्ट्रेट या लैंडस्केप बना सकते हैं।
समझ में आया? ऐसे ही हम आगे भी कुछ अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे, जैसे आप कुछ इससे सीख सके। आगे आने वाली वीडियोस में ऐसे बहुत सारे tutorials होंगे जिससे आप और अच्छी तरीके से सीख सके, जैसे realistic eye, nose, mouth, no face, how to draw face, proportion कैसे करना है, एनाटॉमी, सारी चीज़ धीरे धीरे हम कोशिश करेंगे कवर करने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपसे इजाज़त लूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो thank you, और subscribe करना नहीं भूलना।